2022 Yamaha MT-15 का पहला टीजर पेश कर दिया गया है। कंपनी इसे जल्द ही लॉन्च करने वाली है, लेकिन इसके पहले बुकिंग शुरू कर दी गई है। 2022 Yamaha MT-15 को कई बदलावों के साथ लाया जाना है, जिसे कंपनी ने वर्जन 2.0 नाम दिया है। कंपनी के डीलर्स ने इस बाइक के मौजूदा वर्जन की बिक्री को मार्च के महीने में बंद कर दिया गया था। इसके स्टॉक को खत्म कर दिया गया है। डॉट हालाँकि कंपनी ने आधिकारिक रूप से इसकी कोई जानकारी साझा नहीं की है, न ही बुकिंग के बारे में आधिकारिक घोषणा की है। अभी कुछ महीने पहले टाइप अप्रूवल दस्तावेजों से पता चला था कि Yamaha MT-15 को कई महत्वपूर्ण अपडेट दिए जाएँगे। मौजूदा जनरेशन मोटरसाइकिल का उत्पादन बंद कर दिया गया है। यामाहा मोटरसाइकिल एक अपडेटेड वर्जन को लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। बता दें कि कंपनी के दस्तावेज में मोटरसाइकिल के आकार, इंजन की पावर व टॉर्क और वाहन के वजन में परिवर्तन सूचीबद्ध है। ऐसा लगता है कि Yamaha MT-15 के डिजाइन में बदलाव किए जाएँगे। साथ ही संभवतः इंजन में कुछ बदलाव किए जाएँगे और शायद एक अपसाइड डाउन फोक्स जोड़ा जाएगा। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आउटगोइंग मॉडल का लिक्विड कूल्ड व से लेस 155 सीसी इंजन का इस्तेमाल होता है। यह इंजन 18 पाँच बीएचपी की पावर और 13.9 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रदान करता है। इसमें मिलने वाले फीचर्स की बात करें तो इस मोटरसाइकिल में LED headlights, LCD instrument cluster और सिंगल चैनल एबीएस जैसे फीचर्स दिए गए हैं।